एक रिमाइंडर आपको देना चाहता हूँ, अगर आपने भी अपनी application, website या फिर digital marketing के लिए प्लेटफॉर्म बना लिए हैं और उस पर आप एज अ ऑनर ध्यान नहीं दे रहे हो तो कितना बड़ा क्वेश्चन मार्क आप पे आ सकता है, आप सोच भी नहीं सकते। इस video के थ्रू मैं आपको वही बताऊंगा कि आपने जो भी प्लेटफॉर्म क्रिएट करे, application, website क्रिएट करी, डिजिटल प्रेजेंस क्रिएट करे, अब इसके थ्रू आप कैसे digital marketing कर सकते हैं। मार्केटिंग करना और प्लेटफॉर्म क्रिएट करना दो अलग-अलग चीज़ें हैं। मैं आज आपको अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर यह बताऊंगा कि कैसे आप अपनी कोचिंग की digital marketing कर सकते हैं। मैं आपको अपने बारे में बता दूं, पिछले कई सालों से मैं सिर्फ और सिर्फ फोकस कर रहा हूं digital marketing of coaching institute, education domain में, school, college या आप कोई भी कोच हो तो आपको कोचिंग की digital marketing कैसे करना है, इन छोटी-छोटी स्ट्रेटेजी पे मैंने आज जितना भी सीखा समझा, आज मैं आपको इस video के माध्यम से बताना चाहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि कोई भी ऐसा video जो आपके बिजनेस में ग्रोथ दे सकता हो वो मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। नॉर्मल है जैसा कि मेरा है, मेरे लिए रिकमेंडेबल क्या होगा? तो मेरे लिए रिकमेंडेबल होगा। सो, आज के इस लेक्चर में हम detail में बात करने वाले हैं how to do digital marketing of coaching classes. यहाँ पे coaching classes के साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपका school है, आपका college है, या फिर आप एक institute से बिलोंग करते हो, सिंगिंग institute या किसी भी टाइप के आप क्रिएटर हो और आप चाहते हो कि लोकल बिजनेस, लोकल मतलब आपके पर्टिकुलर एरिया से लेकर application या ऑनलाइन प्रेजेंस तक अगर आप अपने बिजनेस को इंप्रूवमेंट करना चाहते हो तो आज हम इस video में बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले क्या होता है कि Best Platform for Promotion कौन-कौन से हो सकते हैं। देखिए, मैंने Best Platform for Promotion इसलिए सिलेक्ट करे हैं कि कोचिंग बिजनेस में ऑडियंस के अकॉर्डिंग आपको बता दूं प्लेटफॉर्म भी वेरी करते हैं, तो हम इसको detail में डिस्कशन करना चाहेंगे। जैसे अभी यहां पर आप देख रहे हैं Google My Business. अगर Google My Business की मैं बात करूं तो Google My Business local business के लिए बहुत अच्छा यूजफुल होता है। Facebook, Telegram, LinkedIn, Quora, Instagram, website, Google Ads, Twitter, YouTube, application, ये सारे प्लेटफॉर्म है। इन पे हम detail में बात करने वाले हैं क्या-क्या काम करना है आपको इन पर digital marketing के पर्सपेक्टिव से, ताकि इन प्लेटफॉर्म को आप सही तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। देखिए, अगर आप एक बिगनर हैं तो आपको इन सारे प्लेटफॉर्म पर एक साथ काम करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप एक लेवल पर आ चुके हैं तो इन सारे प्लेटफॉर्म पर वर्क करना चाहिए। हर बड़ा प्लेयर इन सभी प्लेटफॉर्म पर अच्छे से अपनी प्रेजेंस क्रिएट कर चुका है, बट डिपेंड करता है कि उनकी ऑडियंस क्या है। इस पर हम detail में आगे समझेंगे, राइट। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Google My Business. अगर आपकी coaching institute है जो किसी पर्टिकुलर रीजन में है, तो आप मान के चले Google My Business आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहां पर एक चीज को हमको समझना होगा कि लोकल बिजनेस के लिए Google My Business पे प्रेजेंस होना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लोकल बिजनेस के लिए तो ये मान के चलो कि अगर आपकी यहाँ पर प्रेजेंस है, आपकी कोचिंग है, तो बच्चा बहुत इजीली सबसे पहले क्या सर्च करता है, यही सर्च करता है MPPSC coaching near me, UPSC coaching near me, banking coaching near me, SSC coaching near me. तो इस पर बहुत अच्छे से प्रेजेंस क्रिएट करनी होगी आपको। अच्छा, क्या होता है, ये एरिया सेंट्रिक होती है। कैसे होती है कि जैसे सपोज अगर आपको पता है कि आपके कोचिंग में, अगर आपकी एक्स लोकेशन पे आपकी कोचिंग है, तो इतने एरिया, ये मान लीजिए 10 किलोमीटर के अंदर चारों डायरेक्शन में अगर आप बात करो तो 10 किलोमीटर के अंदर स्टूडेंट यहां पर चल के आ सकता है आपके पास में, इस इन जगह से आपके पास में कोचिंग में बच्चा आ सकता है। तो यहां पर अगर आप गूगल की सर्च में, जब भी आप गूगल पे सर्च करते हो तो टॉप यहां पर एक सेक्शन बन के आता है, आप इमेज भी आपको दिख रही होगी यहां पर, ये इमेज में टॉप थ्री सर्च जो होती है वो सर्च होती है हमारी एरिया के अकॉर्डिंग, डिस्टेंस के अकॉर्डिंग। तो यहां पर इन चीजों का बहुत इंपॉर्टेंस है। तो अगर आप इस Google My Business पे सही तरीके से वर्क करेंगे तो आपकी मार्केटिंग ऑटोमेटिकली बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। तो Google My Business पे क्या करना है, तो आपको दो चीजों पे ध्यान देना है। आपको एसईओ का वर्क बहुत अच्छा करना है। अब एसईओ वर्क की बात करें हम लोग तो एसईओ वर्क क्या होता है, देखिए Google My Business पे आप वो सारी चीजें करिए, अपनी website, अपनी application की डिटेल, अपनी website की डिटेल, अपने कॉन्टैक्ट नंबर, आप किस सर्विस से बिलोंग करते हैं, हर छोटी से छोटी चीजें बहुत सिंपल है, किसी एक्सटर्नल सपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी वहां पर। देखिए तो Google My Business पे आप क्या कर सकते हो, पोस्टिंग कर सकते हो, आप सारी इंफॉर्मेशन, सारे कॉल टू एक्शन बिल्कुल सही रखिए। ये कॉल टू एक्शन अगर आपने सही रखे तो डेफिनेटली आपका बिजनेस टॉप थ्री में आएगा। तो इस पर इसको ऑप्टिमाइज करने के लिए मैं आपको चाहोगे अगर आप मुझे कमेंट करके बताना, इस पर मैं डिटेल वीडियो बना सकता हूं। तो मैं आपको coaching institute की डिटेल Google My Business की प्रोफाइल कैसे बिल्ड करना है उन चीजों पर हम लोग वीडियो पे बना सकते हैं, आप मुझे बताइएगा। तो देखिए Google My Business पे आपको एसईओ वर्क करना है, सारी इंफॉर्मेशन, कॉल टू एक्शन सारी, जैसे कॉल टू एक्शन क्या है, किसी को मिल गया टॉप थ्री सर्च में तो उस पर वो क्लिक करे या कॉल करे, आपकी website विजिट करे, तो Google My Business. तो इस पर अगर आपकी प्रेजेंस नहीं है तो आज ही जाइए और इस पर प्रेजेंस क्रिएट करिए। अब हम बात करें Facebook पे, तो आप Facebook पे देखते होंगे हर टाइप के स्टूडेंट्स, हर टाइप के पेरेंट्स और हर टाइप के लोग हैं। तो Facebook पर तो आपको अपनी प्रेजेंस क्रिएट करना ही करना है। अब बहुत से लोग कहेंगे कि आजकल की न्यू जनरेशन किसी और प्लेटफॉर्म पे, कोई बात नहीं, बहुत सारी ऐसी coaching institute है सिक्स टू टेंथ के बच्चों के लिए, बहुत सारे ऐसे सेक्शन भी है जहां पर पेरेंट्स ओरिएंटेड चीजें होती है। तो पेरेंट्स ओरिएंटेड चीजें जहां पर होती है, जिसकी जैसे बात करें हम लोग टेंथ क्लास में किस कोचिंग में जाना है बच्चों को, तो यहां पर पेरेंट्स का भी बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट होता है। तो बहुत सारे पेरेंट्स Facebook पे आज भी एक्टिव है, मेरी जनरेशन के लोग, आपकी जनरेशन के लोग भी Facebook पर एक्टिव है, तो हमें Facebook पे मार्केटिंग करनी चाहिए। अब देखिए Facebook पर दो चीजें हैं, एक है Facebook पेज और Facebook ग्रुप। अब इन दोनों चीजों पे अगर हम बात करें, हम बात करें Facebook पेज की और हम बात करें Facebook ग्रुप की, तो ये दोनों चीजें आपको क्रिएट करना चाहिए।
Facebook ग्रुप किस तरीके से काम कर सकता है? तो Facebook ग्रुप एक ओपन प्लेटफॉर्म है जहां पर बच्चे आपसे डाउट पूछ सके, ऐसी कुछ कम्युनिटी आपको डालनी चाहिए। जैसे क्या करा, आपका कोई टेस्ट सीरीज आ रहा है तो ये अपडेट वहां पर डाल दिया, कोई डाउट बच्चों को रहा है तो बच्चों को बोलो आप इस कम्युनिटी पे जुड़े, यहां से बात करें। तो यहां पर टू वे कम्युनिकेशन जो मेंटेन हो सकता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, वो Facebook के थ्रू आप कर सकते हो। तो Facebook पर रीच बढ़ती जाएगी आपकी। Facebook पेज पर आपको बहुत अच्छी रीच फ्री में नहीं मिलने वाली, बट स्टिल आप यहाँ पर कंटेंट क्रिएट करके डालें ताकि लोगों को जब भी आपके Facebook पेज पे कुछ सर्च करना, बहुत सारे लोग इंटेंशनली चीज़ें सर्च करते हैं प्रेजेंस चेक करने के लिए, तो यहाँ पे Facebook पेज पे आपकी प्रेजेंस होनी चाहिए, Facebook ग्रुप पर भी आपकी प्रेजेंस होनी चाहिए। ये दोनों चीज़ें करिए, धीरे धीरे इस पर वर्क करिए, पोस्ट डालिए, क्वेश्चन करिए, डाउट डालिए, नोटिफिकेशन डालिए, तो आपका यहाँ पर काम बहुत अच्छे से हो सकता है। देखिए यहाँ पर मैं आपकी ऑडियंस की बात करूँ तो आपको याद रखना है कि ये जनरेशन है, अगर आप पेरेंट्स को भी टारगेट करते हैं, जैसे जीमेट, जीआरई और ऐसी बड़ी coaching institute जहां पर अच्छा खासा पैसा लगता है, वहां पर पेरेंट्स का भी इन्वॉल्वमेंट हो जाता है। तो ऑडियंस आपको जो यहाँ पे मिलती है, मेरा ये मानना है और बहुत सारे डिजिटल फील्ड के लोगों का ये मानना है कि Facebook पर अब जो जनरेशन है वो यंग जनरेशन कम और पुराने लोग काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके हैं। आप भी देखोगे आपके दादाजी, आपके पापा ज़्यादा Facebook पर इन्वॉल्व होते हैं एज कंपेयर टू स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर अगर आपके पास आपको टारगेट करना है पेरेंट्स को, तो Facebook बहुत अच्छी चीज़ है as compare to other platform. हम बात करें रीच की, तो इसमें क्या कर सकते हो आप, रीच की बात करो तो Facebook में अगर आपका माइंडसेट है कि भैया मुझे इंदौर के, जैसे मैं इंदौर में हूं, मुझे इंदौर के स्टूडेंट्स को ही अपना ऐड दिखाना है, अपनी तक रीच पहुंचाना है, तो आप इस पर टारगेट ओरिएंटेड बहुत अच्छे से काम कर सकते हो। इसकी रीच बहुत अच्छी है और ये अगर हम पेड मार्केटिंग की बात भी करेंगे इस पर तो बहुत ज़्यादा पेड नहीं करना पड़ता है as compare to other platform. तो Facebook इसलिए बेटर है। तो यहाँ पर आपकी रीच बने, अच्छा अच्छे से आप अपनी प्रोफाइल मेंटेन करके रखें, डेफिनेटली आपको फायदा होता है। यहीं से आपको स्टूडेंट मैसेज भी करता है, यहीं से आपको कमेंट के थ्रू इंक्वायरी मिलती है, तो बहुत अच्छी तरीके से आप इस पे काम कर सकते हो, बहुत ईजी है। इसके बाद में आता है हमारा www.yourcoaching.com। देखिए बहुत सारे लोगों ने application तो बना ली भाई साहब, पर उनकी website ही नहीं है। सोच के देखो, किसी भी स्टूडेंट की आप काउंसलिंग लेते हैं ऑन कॉल और उनको बोलते हैं कि हमारी application डाउनलोड कर लो, बहुत कम पॉसिबिलिटी है, मगर आप उसको बोलो कि हमारी इस website पर चले जाओ तो बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी, आप उसको लिंक दे दो तो वो क्लिक करके आपकी डिटेलिंग देख सकता है। इसलिए कोचिंग की website होना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने पहले बात करी थी Google My Business की, Google My Business पे भी एक website की डायरेक्ट विजिबिलिटी दी है। अगर आपकी website नहीं है तो ये मान के चलिए कि आपकी कोचिंग का एक बहुत बड़ा असेट नहीं है। तो आज ही website बनाइए। अगर आप चाहते हो कि आपकी कोचिंग की application और website हम बना कर दे तो आप हमारे इस नंबर पर हमें कॉल भी कर सकते हो। मैं आपको डेफिनेटली एक ऐसी application और website बनाने में मदद करूंगा जो शायद अदर बिजनेस में, अदर coaching institute से बहुत डिफरेंट हो। ठीक है, तो आपको आपकी website होना चाहिए। अब यहां पर क्या-क्या होगा, तो यहां पर डायरेक्ट सर्च में इसका फायदा मिलता है हमें। फायदा कहां से मिलता है, तो हमें फायदा मिलता है डायरेक्ट सर्च से और एसईओ के थ्रू। जैसे बहुत सारे लोग डायरेक्ट आपकी नाम के थ्रू आपकी सर्चिंग करते हैं, और दूसरा हम उस पर कुछ ऐसा कंटेंट डालते हैं जिसे सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ये अब डिटेल में अगर हम बात करें तो अपने आप में एक बहुत बड़ी दुनिया है, इसके बारे में हम एक वीडियो पे या इस वीडियो में बात नहीं कर सकते, बट हाँ ऑर्गेनिकली आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन पे फोकस कर कर, ब्लॉग डालकर, कंटेंट डालकर इसको भी ऊपर ला सकते हो। बट website इतनी सिस्टमेटिक होनी चाहिए कि उसके अंदर वो सारी इंफॉर्मेशन छुपी होनी चाहिए। जब बच्चों के सामने आप काउंसलिंग करने बैठते हो तो आपको पता होता है कि बच्चों को क्या-क्या चीजें बतानी है। वैसे ही चीजें यहां पर आपको ध्यान रखना है। एक फॉर्म होना चाहिए वहां पर, अगर बच्चा कोई इंटरेस्ट ले रहा हो तो वो अपनी इंफॉर्मेशन फिलअप कर दे, इससे आपको नंबर मिल जाता है, ईमेल आईडी मिल जाती है, आप उन पर रीमार्केटिंग कर सकते हो, उनको कॉल कर सकते हो। दूसरा, आपके टॉपर्स स्टूडेंट्स का या प्रीवियस स्टूडेंट्स के टेस्टिमोनियल होना चाहिए, ये इंपैक्ट क्रिएट करते हैं। बात करें आप जो जो कोर्स पढ़ाते हो उसको अपनी भाषा में लिखकर उस, उसके मॉड्यूल को, उसकी फीस को, उसकी सारी इंफॉर्मेशन को यहाँ पे कोर्स डिटेल में बताया जाए। इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, बड़ी coaching classes जो बोलते हैं ना, अपना सबसे ज्यादा हाईलाइट करती है वो रिजल्ट। ये रिजल्ट आपको दिखाना बहुत अच्छी बात है। Call to action, again call to action होना चाहिए। यहीं से आपको बच्चे को राउट करना चाहिए व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर, यूट्यूब पर। तो ये सारी चीजें इंटीग्रेटेड है। website बनाना अपने आप में एक पूरी वो है। अगर आपके प्लेटफॉर्म के website पर ये सारी चीजें हैं तो डेफिनेटली आपकी website भी वैल्यू करेगी, आपको वहां से लीड जनरेट होने में मदद करेगी। हम बात करते हैं यूट्यूब से। अब हम यूट्यूब के वीडियो की बात करें तो वीडियो कंटेंट प्लेटफॉर्म है यूट्यूब, आप सभी जानते हैं। इसमें अगर आप कॉल टू एक्शन देना स्टार्ट कर दे तो डेफिनेटली ये एक मार्केटिंग के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। मैं हमेशा कहता हूं वीडियो से पैसा कमाना है, वीडियो से सेल्स जनरेट करनी है। इस वीडियो को बनाने का मोटिव मैं आपको दूसरा बताता हूं। देखिए, हम खुद एक डिजिटल मार्केटिंग कंपनी है, बड़े-बड़े coaching institute की digital marketing करते हैं। मैंने क्या किया, आप लोगों को अवेयर करना स्टार्ट कर रहा हूं मैं कि आप भी digital marketing को सीरियस ले। अब बहुत सारे ऐसे वेंडर्स या ऐसे टीचर्स जो इस चीज को समझते हैं, वैल्यू करते हैं, उनको लगता है कि नहीं, हमें भी हमारी कोचिंग की मार्केटिंग कराना चाहिए। देखिए, आप अगर मुझसे मार्केटिंग कराएंगे तो डेफिनेटली बजट थोड़ा होना चाहिए, तभी जाके मेरी पूरी टीम आपके साथ में काम करेगी। तो मैंने क्या किया, एक वीडियो क्रिएट किया, वीडियो में कॉल टू एक्शन दिया, मार्केटिंग की बात कर दी, अपने जैसे नंबर दिखा दिया या फिर बोल दिया हमारी website विजिट कर लो या आप मुझे कॉल कर लो, तो मैं आप, आप मेरी हमारी digital marketing services ले सकते हो। वैसे ही आपको क्या करना है, आपको अपना वीडियो बनाना है, उस वीडियो में कॉल टू एक्शन देना है। कॉल टू एक्शन क्या हो सकती है कोचिंग के पर्सपेक्टिव से, तो डिस्क्रिप्शन, कमेंट और इंडिविजुअल आप फॉर्म जनरेट कर सकते हो। आप कोशिश करो आपके, आपके जो व्यूअर्स है उनको आप कहीं ना कहीं रिडायरेक्ट करो। कैसे? ऑन कॉल रिडायरेक्ट कर लो, अपनी website पर रिडायरेक्ट कर लो, अपने अदर प्लेटफॉर्म पर जहां पर उनकी इंफॉर्मेशन आपको मिल सकती है आप वहां पर रिडायरेक्ट कर लो। तो ये कॉल टू एक्शन ना हर वीडियो में होना स्टार्ट हो जाना चाहिए आपके। तो अगर आप बना रहे हो तो आप देखो कहीं ना कहीं अपना नंबर दे दो, काउंसलिंग की इंफॉर्मेशन दे दो, तो ये इंपॉर्टेंट है वीडियो से। वीडियो कैसे बनाना, क्या बनाना, इस वीडियो का पार्ट नहीं है, पर वीडियो से मार्केटिंग करना। मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल पर हम दो चीज प्रोवाइड करते हैं, हम application प्रोवाइड करते हैं और हम digital marketing of coaching institute करते हैं। तो इन दोनों चीजों को मैं बहुत अच्छे से प्रमोट भी करता हूं और टीचर्स को वैल्यू भी देता हूं। तो मेरा दोनों जो सेम चीज है ना, इस सेम चीज को मैं साथ में रखता हूं तो डेफिनेटली बिजनेस ग्रो करता ही करता है, कोचिंग ग्रो करेगी ही करेगी। हम बात करते हैं अब Instagram की। देखिए, Instagram पर आप अगेन ये सारी चीजें करते हैं, स्टोरी बनाते हैं, आप रील्स डालते होंगे, बट आप लाइव नहीं जाते।
बहुत कम टीचर देखता हूँ कि Instagram पर लाइव नहीं जाते। देखिए, अगर आप लाइव नहीं जाओगे तो आप ऑर्गेनिक जो फीचर है ना Instagram का, जिससे आपको रीच मिल सकती है, वो बहुत बड़ा ड्रॉबैक हो जाएगा। अगर आपके कुछ फॉलोअर्स है, मान के चलिए 2000, 3000, 10000, 50000, तो उन फॉलोअर्स से इंटरेक्ट करिए, उनसे बात करिए, उनकी प्रॉब्लम को लाइव क्लास के थ्रू, लाइव क्लास नहीं लाइव इंटरेक्शन के थ्रू दूर करिए। ये काउंसलिंग करने का एक बहुत अच्छा तरीका है। तो आप लाइव जाना स्टार्ट करिए। Instagram पे अगेन ऐसा कॉल टू एक्शन होना चाहिए, या तो वो डायरेक्टली आपको मैसेज कर दे। देखिए बहुत सारे इन्फ्लुएंसर के इस पर लिखा होता है ना डीएम फॉर कोलैबोरेशन, तो डीएम करके डायरेक्ट मैसेज कर दो। तो वैसे Instagram से भी बहुत अच्छी लीड जनरेट होती है अगर आप सही डायरेक्शन में वैल्यू देना स्टार्ट करें, सही कंटेंट को डालना स्टार्ट करें, सही वैल्यू प्रोवाइड करना स्टार्ट करें। देखिए पोस्ट, रील्स और इन सभी पर आपको कॉल टू एक्शन देना है। मतलब पोस्ट भी बनाओगे आप, इस पोस्ट कौन सा पोस्ट वायरल हो जाएगा, रीच ज्यादा हो जाएगी, इसका नहीं पता, तो हर पोस्ट पे आपका नंबर दे दीजिए, ऐप डाउनलोड करने की इंफॉर्मेशन दे दीजिए, ये सारी चीजें आप यहाँ पर दे सकते हैं। स्टोरी के थ्रू भी आप बहुत अच्छे कॉल टू एक्शन दे सकते हो। वीडियो बनाया, वीडियो को यहाँ पर टैग किया, थंबनेल में डाला और स्टोरी की लिंक लगा दी। तो ये सारी चीजें, छोटी-छोटी चीजें आपको being owner of coaching institute, school, college, किसी भी चीज में आपको इस चीज का ध्यान रखना है। अगेन हम बात करें ऑडियंस की, तो यहां पर वो ऑडियंस है जो आपसे रूबरू होती है। जैसे अगर आप एक यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, इंजीनियरिंग सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, तो इस केस में यहां पर बच्चा आपसे डायरेक्टली जुड़ता है, क्योंकि ये डिसीजन बच्चों के भी होते हैं। डायरेक्ट बच्चा समझता है कि नहीं मुझे इस, इस कोचिंग से, इस सर से फायदा मिल रहा है, मैं डायरेक्टली जुड़ जाता हूं। तो Instagram पर स्टूडेंट्स ऑडियंस अवेलेबल है, तो इसका फायदा आपको बहुत ही बेहतर तरीके से उठाना चाहिए। डेफिनेटली अगर इसको आप सही तरीके से करोगे, आपको ये सारी आइडियाज जो मैं बता रहा हूं ना, ये सारे ऑर्गेनिक है। यहां पर पैसा अभी इन्वॉल्व नहीं करना है आपको, पैसा इन्वॉल्व नहीं करना है, राइट। अब बात करें हम टेलीग्राम की। बहुत सारे एजुकेटर्स टेलीग्राम पर होंगे ऑलरेडी और बहुत सारे नहीं होंगे, पर टेलीग्राम एक ऐसा सोर्स बन चुका है स्टूडेंट्स के लिए। देखिए ये फेमस क्यों हो गया, क्योंकि हमें बड़ी-बड़ी फाइल शेयर होने लगी, बहुत सारी मूवीज कॉपी होने लगी, सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत easily available, web series directly download हो जाती है, फाइल साइज सेंड करने की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, बहुत फेमस हो चुका है टेलीग्राम। अब टेलीग्राम पर आपको अपनी प्रेजेंस क्रिएट करना है। टेलीग्राम पर आप क्या इंपॉर्टेंट समझ सकते हैं, आप अपने नोट्स की शेयरिंग कर सकते हैं, पीडीएफ की शेयरिंग कर सकते हैं, आप क्विज कर सकते हो और लेटेस्ट अपडेट दे सकते हो। ये चार पांच फीचर जो टेलीग्राम के हैं ना, ये गेम चेंजर है, ये बहुत ही अच्छा इनपुट आपको देंगे। धीरे धीरे आप टेलीग्राम की कम्युनिटी को बड़ा करोगे, जितनी बड़ी कम्युनिटी होती जाएगी उतना ज़्यादा आपको फायदा मिलता जाएगा। तो एज अ टीचर आपको तो टेलीग्राम पे चैनल बना लेना चाहिए। टेलीग्राम पे भी अगर दो कॉन्सेप्ट होते हैं, एक टेलीग्राम का एक ग्रुप भी बनता है और टेलीग्राम पे चैनल भी बनता है। दोनों की अपनी अपनी चीजें, आप थोड़ा सा उसको डिटेल में पढ़ेंगे, समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमें क्या बनाना है और क्या हमारे लिए बेटर होगा। एकदम ऑर्गेनिक तरीका है टेलीग्राम पे रीच ग्रो करने का। अच्छा कंटेंट दोगे, बच्चे ऑटोमेटिकली प्रमोट करना और दोस्तों को ऐड करना स्टार्ट कर देंगे। अब हम बात करें Quora की। Quora एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, कभी भी आप सर्च करके देखना best coaching for M P P S C।
Best coaching for civil services, कहीं ना कहीं टॉप फाइव रिजल्ट में से एक रिजल्ट तो आपको Quora का मिल ही जाएगा। Quora एक website है जहां पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कई बार मुझे भी लगता है ना, मैं जब बाहर था, इंडिया के बाहर था, तो मुझे लगता था कि इस एरिया में सबसे अच्छा खाना कहाँ मिलता है, तो मैं वो Quora पे सर्च कर लेता था, डेफिनेटली मुझे वो एक्सपीरियंस शेयर मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपके स्टूडेंट्स की क्वेरी जनरेट होती है, वहां पर आपको रिप्लाई करना है। ऑर्गेनिक है, दिन में एक क्वेश्चन टारगेट रख लो और अपनी अगर कोई digital marketing agency तो उनको बोलो भाई Quora पे एक्टिव हो जाओ और क्वेरी जनरेट करो, खुद से एक क्वेरी जनरेट करो और उस पर रिप्लाई करना स्टार्ट करवा दो, बच्चों का इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाएगा। Quora पे प्रॉब्लम को रिजॉल्व करना स्टार्ट करेंगे तो डेफिनेटली आप भी अच्छी तरीके से रीच करेंगे। कुछ भी करना, आज आपको अभी अभी इस video को पॉज करके एक प्रैक्टिकल करके देखो, कुछ सर्च करके देखो जो स्टूडेंट की प्रॉब्लम होती है और उस प्रॉब्लम को आप देखोगे तो Quora के थ्रू भी उसका सॉल्यूशन मिलता है। तो ये Quora एक ऑर्गेनिक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है अच्छी तरीके से ग्रो करने का। देखिए क्या होता है, Instagram पे लोग कंटिन्यूसली लोगों को फॉलो करना स्टार्ट कर देते हैं। अगेन वो तरीका कहीं ना कहीं आपको ग्रोथ देगा, पर वो ब्लैकलिस्ट होने से डर जाओ, थोड़ा सा चैनल खराब होना स्टार्ट होता है। सिमिलरली Quora पे अगर आप क्या करोगे, स्पैमिंग टाइप की चीजें करोगे, एक क्वेश्चन करोगे उस पर पांच आंसर एक ही आईपी एड्रेस से करोगे, थोड़ा ऑर्गेनिकली चलना स्टार्ट करो, ईमानदारी से चलना स्टार्ट करना ही पड़ेगा, नहीं तो कहीं ना कहीं आपका चैनल, आपकी प्रोफाइल ब्लॉक होगी और आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। अब हम बात करें application की, तो application आपको किससे बनानी है, तो application आपको उसी वेंडर से बनवानी है जो आपको application के साथ साथ आपकी website भी प्रोवाइड करता है। मैं अगेन चिल्ला चिल्ला के बोलता हूँ, application और website ही सही कॉम्बिनेशन है। अगर आप भी मुझसे application और website ऐसा रेडी टू यूज प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो आपको कोशिश क्या करना है, एक ऐसे वेंडर से जुड़ना है जो आपको application और website और एडमिन पैनल ये तीन चीज़ प्रॉपरली दे, है ना। अब यहाँ पे क्या होगा, तो आपको आपकी application का सही नाम रखना है, उसके बाद में आपका खुद का प्ले स्टोर होना चाहिए। मैंने ये video क्रिएट किया था, यहां पर आपको बताया था कि भैया खुद के नाम की application होना चाहिए, खुद के अकाउंट पे होनी चाहिए। राइट रिव्यू, यहां पर आपको क्या करना है, रिव्यू देना है, बच्चों को बोलना है कि हमें रिव्यू करो। रिव्यू करोगे और रिव्यू भी कैसे, जो आपके जैसे suppose best coaching for UPSC, thank you so much XYZ sir for teaching me on this topic, ऐसे करके। तो क्या होता है कि जब कीवर्ड होते हैं ना, best coaching for UPSC, coaching for UPSC, best review for UPSC, तो यहां पर आपकी application भी टॉप पे आना स्टार्ट करती है, रैंक करना स्टार्ट करती है। और कई बात याद रखिएगा, अगर आपकी application की रेटिंग ठीक नहीं है, उसके रिप्लाई ठीक नहीं है, उस पर नेगेटिव कमेंट पे आपने रिप्लाई नहीं किया है, तो ये बहुत सारे रीजन होते हैं आपकी application डाउनलोड ना करने के। तो बहुत सारे समझदार लोग रेटिंग देख के भी आपको आपके काम को जज कर लेते हैं। फिर उसके बाद क्या करना है, इसमें टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन इसी में भी application में डलते हैं। अगर आपका खुद का अकाउंट है तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो application को भी सही तरीके से प्रेजेंटेबल बनाना पड़ेगा। application सेक्शन में भी आपको इमेज अपलोड करने का ऑप्शन आता है। जैसे आप प्ले स्टोर पे application देखते हो तो सामने आपको कुछ इमेज की बार दिखती है, उन बार को आप देखोगे ना तो डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा कि ये चीज़ किस प्रोस्पेक्टिव पे होती है। बार पे वो जो स्टार्टिंग में इमेज आती है ना, ये जो आप इमेज देख रहे हो ना, इस इमेज के अकॉर्डिंग आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर आपको क्या बताना है स्टूडेंट को, हमारे बेस्ट फीचर जो अपना स्टूडेंट उस उन चीज़ों को देख के आपकी application डाउनलोड कर ले। ये सारी जो बात करी हमने किस विषय पे करी कि हमारे प्लेटफॉर्म कौन कौन से, अब इन प्लेटफॉर्म पे डालना क्या क्या होता है। तो मैंने आपको बताऊं कि हमारे कंटेंट की कैटेगरी तीन कैटेगरी है आज के टाइम पे, video, long video, video, short video और पोस्ट। ठीक है, ब्लॉग कंटेंट लिखने वाला एक कंटेंट, ब्लॉगिंग वाला भी एक कंटेंट होता है, वो मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया, बट अभी ये तीन चीजें जो है वो आप बहुत अच्छे से क्रिएट करते हैं, राइट। अब हम बात करें कि पोस्ट जो बनाया आपने वो कहां कहां डाला जा सकता है। तो देखो, एक पोस्ट को सबसे पहले आपने बनाया, पोस्ट मतलब कैसा, आपने हैप्पी बर्थडे विश करने वाला पोस्ट बोल रहा हूं मैं आपको, गांधी जी को विश करने वाला, मोटिवेशन पोस्ट, ये सारे पोस्ट आपने बनाए। अब इन पोस्ट को डालना कहां कहां पर है, तो टेलीग्राम पे डालो, Instagram पे डालो, Instagram पे डाला तो Facebook पे भी डल जाएगा, यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में डालो, Google My Business पे डालो। इसके अलावा जहां जहां पर आप पोस्ट कर सकते हो, ट्विटर अकाउंट है तो ट्विटर पे डाल दो, लिंक्डइन अकाउंट है तो लिंक्डइन पे डाल दो, इन सब जगह पर आपको अपने पोस्ट को डालना है। तो एक पोस्ट बनता है, उस पोस्ट को सभी जगह पर उस प्लेटफॉर्म के अकॉर्डिंग डालना है। देखिए, हर प्लेटफॉर्म की ऑडियंस डिफरेंट डिफरेंट है। तो देखिए, पोस्ट तो आपने बनवाया, डिजिटल मार्केटिंग कंपनी से बोला भैया हमारा एक पोस्ट बनता ही बनता है, तो आप डिजिटल मार्केटिंग वालों से पूछो भैया आप हमारे Google My Business पे डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे हो, यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट पे डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे हो, टेलीग्राम पे डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे हो, Instagram पे डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे हो, ये सभी जगह पे एक पोस्ट इन सब जगह पर डल सकता है। सिमिलरली अगर हम बात करें कि आपके शॉर्ट वीडियो, तो शॉर्ट वीडियो कहाँ डालेंगे, आपके शॉर्ट वीडियो टेलीग्राम पे डालेंगे। छोटे वीडियो को टेलीग्राम पे डालना चाहिए आपको, क्योंकि उससे एक अच्छा अट्रैक्शन बनता है। रील्स और शॉर्ट दोनों ही फेमस तरीका है शॉर्ट वीडियो को प्रमोट करने का। दोनों तीनों का ओरिएंटेशन सेम है, इनको यहां पर डाल सकते हो। सिमिलरली सेम चीज आप ट्विटर पे भी डाल सकते हो और डाल सकते हो लिंक्डइन पे। देखिए, ट्विटर और लिंक्डइन आपकी ऑडियंस यूज करती है कि नहीं करती, आपको रेक्टिफाई करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। अगर आपके स्टूडेंट कोई बिजनेस क्लास स्टूडेंट्स है तो डेफिनेटली आप लिंक्डइन को यूज कर सकते हो, ट्विटर को यूज कर सकते हो। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग समझना पड़ेगा। अगर आप एमपी में हो तो आपको ये तीन चैनल के अलावा हमारा बच्चा इस पर कभी ट्विटर पे नहीं होता, हमारा बच्चा बहुत कम है लिंक्डइन पे हो जाएगा, तो हमारे लिए वहाँ मार्केटिंग करना सही नहीं है। बट अगर आप जीमेट जीआरई की तैयारी करवा रहे हो या फिर आप ऐसे स्टूडेंट को पीजी की तैयारी करवा रहे हो तो वो सारे लोग आपको लिंक्डइन पे शायद तक मिल जाए। अब हम बात करें ब्लॉग की, तो ब्लॉग कहाँ कहाँ पे डलेंगे। देखिए, ब्लॉग मतलब आप जो लिख रहे हो तो आपका ब्लॉग website पे डलेगा, Quora पे भी ब्लॉग डलेगा और Instagram पे भी ब्लॉग। एक इमेज बनाओ, जैसे आपने लिखा अबाउट एमपीपीएससी या अबाउट यूपीएससी या अबाउट बैंकिंग, एक ब्लॉग लिखा आपने, तो उस ब्लॉग को फोटो डाला और कैप्शन में लिख दिया, क्योंकि बहुत सारे लोग इसी तरीके से मार्केटिंग करते हैं। जो कंटेंट मार्केटिंग एक फोटो के साथ में कैप्शन, रीड कैप्शन लिखा होता है फोटो के ऊपर और वहां से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो आप ये सारी चीजें कर सकते हो ब्लॉग के माध्यम से। तो ये था हमारा पूरा वीडियो। मैंने आपको जितना बता सकता था, जितना कोशिश करी, जितनी इन्फॉर्मेशन, अभी भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिसिंग है, हम इसको सेकंड पार्ट में लेके आएंगे। बट आप मान के चलिए अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो कर लेते हैं तो ये मेरा प्रॉमिस है कि आपके बिजनेस में बहुत अच्छी ग्रोथ होगी।
इसी के साथ साथ अगर आप मेरी प्रोफेशनल digital marketing services को अडॉप्ट करना चाहते हैं तो आप हमें डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। आपके बिजनेस मॉडल को समझाते हुए हम आपको गाइड करेंगे और उस कोचिंग के साथ में आपको कंपेयर कर कर, आपके कंप्यूटर एनालिसिस कर कर आपको बताएंगे कि आप उन तक कैसे रीच कर सकते हो, आप कैसे एक बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा कर सकते हो digital marketing के थ्रू। मैं एक ही बात कहता हूँ टीचर को कि अगर आपको एक ऐसे बिजनेस को बीट करना है, एक ऐसे कॉम्पिटिटर को बीट करना है जो इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे यहाँ है, तो आप उसको एकमात्र माध्यम से बीट कर सकते हो, वो है digital marketing. क्योंकि आप उसके लेवल की coaching institute बिल्डिंग नहीं खड़ी कर सकते क्योंकि करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट है। बट हाँ, आप digital marketing की अच्छी प्रेजेंस के थ्रू आप उसको यहाँ तक ला सकते हो। तो अगेन, अगर आपके पास में कुछ क्रिएटिव लोग हैं तो ठीक, वरना इस काम के लिए आप मुझ जैसे प्रोफेशनल को हायर करें। Thank you so much for watching.